हेलो फ्रेंड्स, liver शरीर का सबसे मुख्य भाग होता है। इसका मुख्य काम पाचन तंत्र से आने वाले खून को फिल्टर करना है। इसके साथ ही liver रसायनों को डिटॉक्सीफाई करता है और दवाओं को मेटाबोलाइज करता है और फैट को कम करने, कार्बोहाइड्रेट को स्टोर करने से लेकर प्रोटीन बनाने में मदद करता है। इसलिए इसकी सेहत का ध्यान रखने से ही आप निरोगी जीवन जी सकते हैं। असंतुलित जीवन शैली आपके liver को शराब जितना ही नुकसान पहुंचा सकती है। liver कमज़ोर होने के लक्षण क्या है? liver रोग आनुवांशिक भी हो सकता है। liver की समस्याएं कई तरह के कारकों के कारण भी हो सकती है जो liver को नुकसान पहुंचाती है, जैसे वायरस, शराब का सेवन और मोटापा। समय के साथ liver को नुकसान पहुंचाने वाली स्थितियों से सिरोसिस भी हो सकता है। इससे liver के फेल हो जाने का खतरा बना रहता है। liver खराब होने पर शरीर में कमजोरी होना, भूख कम होना, उल्टी होना, नींद न आना, दिन भर थकान महसूस होना, शरीर में चुस्ती रहना, तेजी से वजन घटना, liver में सूजन जैसे लक्षण दिखने लगते हैं। ऐसे में हम शराब जितना ही हानि पहुंचाने वाले liver के दुश्मनों के बारे में आपको बता रहे हैं। वीडियो को पूरा देखें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और यदि आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। बर्गर, पिज्ज़ा, फ्रेंच फ्राइज। आपके liver को स्वस्थ रखने के लिए फ्रेंच फ्राइज, बर्गर और पिज्ज़ा खराब विकल्प है। बहुत सारे ऐसे खाद्य पदार्थ खाने जिसमें सैचुरेटेड फैट अधिक होता है, आपके liver के फंक्शन को कठिन बना सकता है। समय के साथ ये सूजन का भी कारण बन सकता है, जो बदले में liver को खराब कर सकता है। इसे सिरोसिस के रूप में जाना जाता है। तो अगली बार जब आप ड्राइव थ्रू लाइव में हो तो एक स्वस्थ विकल्प ऑर्डर करने के बारे में सोचें। पैक्ड food से बनाए दूरी। चिप्स और प्रोसेस्ड food के साथ ये समस्या होती है कि यह आमतौर पर चीनी, नमक और वसा से भरे होते हैं। यह आपके liver को अनहेल्थी बनाता है। liver की सेहत के लिए अपने साथ स्वस्थ स्नैक लेकर रखें। रेड मीट के सेवन से बचें। यह प्रोटीन से भरपूर हो सकता है, लेकिन यह liver के लिए फ़ायदेमंद नहीं होता। liver इस प्रोटीन को आसानी से नहीं तोड़ सकता, जिससे अतिरिक्त प्रोटीन का निर्माण विषाक्त हो जाता है और liver और मस्तिष्क पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। ड्राई फ्रूट्स भी पहुंचाते हैं नुकसान। यह विश्वास करना मुश्किल हो सकता है, लेकिन बड़ी मात्रा में फ्रक्टोज यूज ड्राई फ्रूट जैसे किशमिश, सूखे मेवे खाने से सूजन और फैटी liver हो सकता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इसमें मौजूद शुगर, जिसे फ्रूटोज के रूप में जाना जाता है, बड़ी मात्रा में सेवन करने पर रक्त में असामान्य मात्रा में वसा पैदा कर सकता है।
मीठा खाने की अति ना करें। बहुत अधिक मीठी चीज़ें आपके liver पर भारी पड़ सकती हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि liver का शुगर को वसा में बदलने का काम करता है। यदि आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आपका liver बहुत अधिक वसा बनाएगा। ऐसे में आपको लंबे समय में फैटी liver की बीमारी जैसी स्थिति हो सकती है। इसलिए एक नियमित मात्रा में ही इसका सेवन करें। Thank you very much.